Hello friends and welcome to my YouTube channel Hayat Technologic. आज मैं आपको बताऊंगा whatsapp के new privacy and policy के बारे में और क्या अब whatsapp यूज़ करना सेफ़ है या नहीं, साथ ही हमें कौन सा मैसेजिंग ऐप यूज़ करना होगा। तो whatsapp ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट किया है जिससे यूज़र्स को whatsapp का लेटेस्ट टर्म्स एंड कंडीशन को मानना होगा, नहीं तो उनका अकाउंट डिलीट कर दिया जाएगा। whatsapp ने जो नई पॉलिसी अपडेट की है उसे यूज़र्स को 8 फरवरी 2021 तक एक्सेप्ट करना होगा, नहीं तो उनका अकाउंट डिलीट कर दिया जाएगा। तो बहुत से ऐसे यूज़र्स हैं जिन्हें इन शर्तों को नहीं मानना और अभी से ही whatsapp डिलीट करने का मन बना चुके हैं। लेकिन इस नए अपडेट में ऐसा क्या है कि यूज़र्स अभी से whatsapp डिलीट करने का मन बना चुके हैं? तो अगर आपको नहीं मालूम है तो मैं आपको बताता हूँ कि ये नए अपडेट क्या है और क्यों ये ज़रूरी है। नए अपडेट में लिखा है whatsapp अपने प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट कर रहा है। तो नई पॉलिसी का मतलब है whatsapp के पास आपका जितना भी डेटा है वो अब Facebook की दूसरी कंपनी के साथ भी शेयर किया जाएगा। आपका जो डेटा शेयर होगा उसमें लोकेशन की जानकारी, IP address, time zone, phone model, operating system, battery level, signal strength, browser, mobile network, ISP, EMEI number. आप किस तरह से मैसेज या कॉल करते हैं, किन ग्रुप्स में जुड़े हैं, आपका स्टेटस, प्रोफाइल फ़ोटो और लास्ट सीन तक शेयर किया जाएगा। इससे Facebook के पास पहले से ज़्यादा डेटा का एक्सेस होगा और Facebook की दूसरी कंपनियां इसका यूज़ आप तक अपनी प्रोडक्ट के पहुंच के लिए करेगी, मतलब मार्केटिंग के लिए। अगर आप अपना डेटा नहीं शेयर करना चाहते हैं तो फ़ोन से आप whatsapp अनइंस्टॉल कर सकते हैं और अगर आपको इस अपडेट से कोई परेशानी नहीं है तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था WhatsApp privacy and policy के बारे में। तो अब आप समझ चुके होंगे कि whatsapp यूज़ करना चाहिए या नहीं। अब मैं आपको बताऊंगा कि whatsapp के नए अपडेट अगर आपको नहीं है पसंद तो उसके बदले कौन सा ऐप यूज़ किया जाए।
Signal, signal ऐप। जी हाँ दोस्तों, signal ऐप जो कि अभी बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि signal ऐप क्या है। Signal भी WhatsApp की तरह एक इनक्रिप्टेड चैटिंग ऐप है। तो signal ऐप के बारे में टेस्ला के सीईओ एलन मस्क ने signal को लेकर एक ट्वीट किया है और लोगों को इसे यूज़ करने की हिंट दी है। एलन मस्क के इस ट्वीट के बाद बहुत लोग signal ऐप डाउनलोड कर रहे हैं। Signal भी WhatsApp की तरह एक इनक्रिप्टेड चैटिंग ऐप है। तो इस ऐप पे की हुई सारी बातें पर्सनल रहेंगी, क्योंकि signal पर्सनल डेटा के तौर पे सिर्फ आपका फ़ोन नंबर स्टोर करता है। इसी तरह बहुत से लोगों का signal की तरह telegram पे भी फोकस जा रहा है। तो पहले हम signal इंस्टॉल करके देख लेते हैं और इसे यूज़ कैसे करें ये देख लेते हैं। तो दोस्तों अब हम signal ऐप इंस्टॉल करके डाउनलोड करके देख लेते हैं इसे और इसे यूज़ कैसे करना है ये हम देख लेते हैं। तो हम प्ले स्टोर पे आ जाएंगे और यहाँ पे सर्च पे हम सिंपली टाइप कर लेंगे signal. तो आप दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा signal प्राइवेट मैसेंजर करके, तो इस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद इसे इंस्टॉल कर लेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं इसके रिव्यूज़ कितने हैं, 4.6 रिव्यूज़ और 36 एमबी का ये ऐप है। तो दोस्तों हम इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। ये इंस्टॉल लेन होने में थोड़ा टाइम लेगा, ये आपके इंटरनेट के ऊपर डिपेंड करता है, आपका इंटरनेट कितना फास्ट है तो उस पर डिपेंड करता है। तो अगर आपका इंटरनेट फास्ट होगा तो थोड़ा कुछ सेकंड रुकना होगा आपको। तो इस तरह से ये कुछ टाइम लेगा दोस्तों, तो कुछ सेकंड्स या कुछ मिनट्स आपको रुकना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारा जो signal प्राइवेट मैसेंजर है ये इंस्टॉल हो चुका है। तो अब हम इसे ओपन कर लेते हैं और ओपन करके इसके बारे में कुछ जान लेते हैं, देख लेते हैं इसे कैसे यूज़ करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं signal ऐप ओपन हो चुका है और ये स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इसे आगे देखते क्या है, तो कंटिन्यू कर लेंगे और यहाँ पे भी कंटिन्यू और फिर उसके बाद अलाउ करते जाएंगे, इसे अलाउ करते जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हर मैसेजिंग ऐप WhatsApp जैसे हमारा मोबाइल नंबर मांगता है, तो यहाँ पे हमें अपना मोबाइल नंबर डालना होगा ये वेरिफिकेशन के लिए। तो हम अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट कर देंगे।
तो यहाँ पे दोस्तों आप मोबाइल नंबर जो आपने डाला है उस मोबाइल नंबर पे आपका वेरिफिकेशन कोड आया होगा। तो ये वेरिफिकेशन कोड आपको यहाँ पे डालना है। तो दोस्तों यहाँ पे हम डाल देंगे। तो ये वेरिफिकेशन कोड हमने डाल दिया और ये अब स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं ये वेरिफिकेशन हमारा मोबाइल नंबर वेरीफाइड हो चुका है। तो अब हमें क्या करना होगा, यहाँ पे एंटर योर पिन ये यहाँ पे बता रहे हैं। तो यहाँ पे हमें एक पिन डालना होगा। तो हम पिन डाल लेते हैं, जैसे आ, कुछ भी डाल लेंगे। तो यहाँ पे इनकरेक्ट पिन बता रहा है। तो एक्चुअली यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एंटर अल्फ़ा न्यूमेरिक पिन है। तो यहाँ पे हम अल्फ़ा एंटर न्यूमेरिक पिन कर लेते हैं, अल्फ़ा न्यूमेरिक पिन डालते हैं। तो यहाँ पे हम एक मिनिमम फोर डिजिट का पिन चूज़ कर लेते हैं और मिनिमम फोर डिजिट होना चाहिए। तो यहाँ पे हम पिन पिन डाल लेंगे, उसके बाद कंटिन्यू कर लेंगे। उसके बाद आगे देखते हैं आगे क्या मांग रहा है। तो ये थोड़ा बहुत टाइम लेता है दोस्तों, तो हमें कुछ सेकंड्स वेट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका हमारा इस तरह से प्रोफाइल आपका आ जाएगा। तो आप इसे नेक्स्ट कर सकते हैं और प्रोफाइल आप ऐड कर सकते हैं। तो हम छोटा सा प्रोफाइल बना लेते हैं। तो इसे हम अपना फ़ोटो इसमें ऐड कर लेते हैं। तो जैसे आपको फ़ोटो कैमरा से लेना हो तो टेक फ़ोटो पे क्लिक कर लेंगे और नहीं तो गैलरी से तो चूज़ फ्रॉम गैलरी। तो हम फ़ोटो ऐड कर लेते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही इजी है और जो भी स्टेप्स है ऑलमोस्ट whatsapp से मिलता जुलता स्टेप्स हैं। तो यहाँ पे हम अपना डीपी सेट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमने अपना फ़ोटो लगा लिया अपने प्रोफाइल में और नेक्स्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे अब देख सकते हैं दोस्तों, अब हम सबसे पहले ये देख लेंगे कि अपने सेटिंग्स के बारे में इसमें देख लेते हैं कि यहाँ पे सेटिंग्स कहाँ से हो रहा है। तो यहाँ पे आप दिख रहा होगा जो हमने फ़ोटो ऐड किया है, तो इस पर हम क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका नाम होगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर इस तरह से आपको होगा। तो यहाँ पे आप सेटिंग्स है S M S and M M S, इसे आप अगर आपको चाहिए हो तो आप इस तरह कर सकते हैं। S M S delivery report तो नहीं चाहिए होगा तो आप बैक आ जाना। उसके बाद आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं यहाँ पे।
नोटिफिकेशन का सेटिंग कर सकते हैं। और हम आते हैं उसके बाद प्रिवेसी में। तो प्रिवेसी में जैसा कि दोस्तों आपने व्हाट्सएप में देखा होगा स्क्रीन लॉक, उसी तरह इसमें भी है स्क्रीन लॉक। तो इस तरह से आप स्क्रीन लॉक कर सकते हैं। स्क्रीन सिक्योरिटी तो ऑलमोस्ट व्हाट्सएप से मिलता जुलता है। यहाँ से आप जो आपका signal पिन था वो signal पिन आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हम बैक आ जाते हैं। उसके बाद चैट्स एंड मीडिया देख लेते हैं। उसके बाद चैट्स एंड मीडिया देख लेते हैं। तो आप दोस्तों यहाँ पे दिख रहा होगा आपको सबसे ऊपर में व्हेन यूजिंग मोबाइल डेटा, तो आप इस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद व्हेन यूजिंग मोबाइल डेटा हमें क्या क्या बैकअप चाहिए होगा, तो इमेजेस, ऑडियो, आप वीडियो डॉक्यूमेंट्स भी कर सकते हैं, एज इट इज़ इसे छोड़ भी सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ रोमिंग के बारे में दिखा रहा है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम देख लेते हैं यहाँ पे चैट बैकअप्स का है, तो आप टर्न ऑन कर लेंगे तो ये आपका बैकअप बनता जाएगा जैसे हमारे व्हाट्सएप पे बन बनता था। तो ये तो हो चुका दोस्तों हमारा सेटिंग्स, हमने देख लिया हमारा सेटिंग्स क्या क्या है और कैसे है। उसके बाद ये देख लेते हैं। तो अब यहाँ से हमें क्या करना होगा, ये एक्चुअली अभी नया signal ऐप नया न्यूली लॉन्च्ड है, तो इसे अभी लोगों ने अभी इंस्टॉल नहीं किया है और बहुत कम लोग शायद इसे यूज़ कर रहे होंगे, तो अभी तक लोगों ने इसे यूज़ नहीं किया है। तो इस तरह से हमको फर्स्ट टाइम जब यूज़ करना होगा तो हम इस तरह से यहाँ पे थ्री डॉट आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और इनवाइट फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इनवाइट फ्रेंड्स पे क्लिक कर लेंगे। इस तरह से आपका ये जो है आपका ये signal ऐप का जो डोमेन है ये इस तरह से बन के आएगा। और उसके बाद आप यहाँ से आप शेयर विद कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और चूज़ how to share, दोनों में से कोई ऑप्शन कर सकते हैं। तो शेयर विद कॉन्टैक्ट्स, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो भी आपके लिस्ट में नंबर्स होंगे तो इसमें आप शेयर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ या तो आप चूज़ how to share पे क्लिक कर लेंगे, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है आप व्हाट्सएप से या Facebook से या मैसेज से, बहुत सारा है, स्काइप है, ट्विटर है, मैसेंजर है, स्नैपचैट है, शेयर इट है, इंस्टाग्राम है, इन सबसे आप शेयर कर सकते हैं। तो ये तो हो गया, आप इनवाइट फ्रेंड को इनवाइट कर सकते हैं। उसके बाद जब आप फ्रेंड को इनवाइट कर लेंगे तो इसी तरह से एज इट इज़ जैसे व्हाट्सएप में चैट करते हैं हम उस तरह से ये आप चैट करना शुरू कर देंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ये न्यू ग्रुप, इस तरह से जब हमें न्यू ग्रुप बनाना होगा तो यहाँ से हमें न्यू ग्रुप बना, एक ग्रुप बना सकते हैं जैसे हम व्हाट्सएप में ग्रुप बनाया करते थे।
तो दोस्तों यहाँ पे हम ये देख लें, देख लेते हैं ये पेंसिल मार्क जो है इस यहाँ पे क्या है। तो इस यहाँ पे भी कुछ ख़ास नहीं है, इसी तरह से आप इनवाइट का और इनवाइट करने का और जो न्यू ग्रुप आपको आप जब बनाना चाहोगे, जब इसे यूज़ करेंगे तो तब का ये इस तरह से दिखा रखा है। तो दोस्तों ये था signal ऐप यूज़ करने का तरीका और इसमें सेटिंग कैसे कैसे करना है और क्या-क्या इसमें यूज़ होता है और क्या-क्या इसमें रिक्वायरमेंट है। तो ये था तरीका, बहुत ही आसान है एंड ऑलमोस्ट WhatsApp से मिलता जुलता है। तो अगर आपको WhatsApp के न्यू अपडेट्स अच्छा नहीं लगता, पसंद नहीं है, या फिर आपको डर है WhatsApp की न्यू अपडेट से, तो आप signal ऐप को यूज़ कर सकते हैं। अभी बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया है आपको कि WhatsApp के न्यू अपडेट से अगर आपको प्रॉब्लम है तो WhatsApp के बदले में कौन-कौन से ऐप यूज़ किया जाए। तो अभी मैंने आपको signal ऐप के बारे में बताया है जो कि मार्केट में अभी न्यू है। अब मैं जो आपको जिस ऐप के बारे में बताने जा रहा हूँ वो है telegram. जी हाँ दोस्तों, telegram आपने नाम सुना होगा या फिर आपने यूज़ भी किया होगा। telegram अक्सर लोग न्यू मूवीज़ देखने के लिए ज़्यादातर यूज़ करते हैं। तो अब अगर जिनको WhatsApp के न्यू अपडेट से प्रॉब्लम है तो वो telegram भी यूज़ कर सकते हैं एज अ मैसेजिंग ऐप। तो हम इसे telegram को देख लेते हैं, इसे इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि telegram के अंदर क्या-क्या है, इसे कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे यूज़ करना है। तो दोस्तों यहाँ पे हम सिंपली टाइप कर लेंगे telegram. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड नंबर पे telegram. तो दोस्तों इसके भी अच्छे रिव्यूज़ हैं, four point five six million reviews दिया गया है इसे, और ट्वेंटी फोर एम बी का ये ऐप है। तो अब हम इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो कुछ देर हमें वेट करना होगा दोस्तों, ये आपके इंटरनेट के स्पीड पे डिपेंड करता है ये कितना टाइम लेता है। तो अब हम इसके बाद देखेंगे दोस्तों कि telegram में हम कैसे एज अ मैसेजिंग ऐप इसे कैसे यूज़ करेंगे। हमने signal ऐप के बारे में देख लिया है, अब हम telegram के बारे में देख लेते हैं। तो अगर जिन्हें WhatsApp की न्यू अपडेट से प्रॉब्लम है तो वो signal ऐप भी यूज़ कर सकते हैं और telegram भी यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं telegram इंस्टॉल हो चुका है। तो अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे telegram कुछ अपने एप्लीकेशन के बारे में एक इंट्रोडक्शन दे रहा है। तो यहाँ पे ये बता रहा है Telegram the world's fastest messaging app, it's free and secure. तो ये वर्ल्ड्स का दुनिया का बहुत ही फास्टेस्ट मैसेजिंग ऐप है। और नेक्स्ट में हम देखते हैं क्या है फास्ट। और Telegram delivers message messages faster than any other application.
बहुत ही डिलीवर करता है और फ्री है ये, no ads no subscription fees, कोई भी सब्सक्रिप्शन फ़ीस नहीं है, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। उसके बाद पावरफुल और Telegram has no limits on the size of your media and chats, मतलब आप telegram का कोई लिमिट नहीं है, आपका मीडिया और चैट्स कितना भी बड़ा हो। उसके बाद सिक्योर का देख लेते हैं। तो टेली telegram ये बता रहा है कि ये मैसेजेस से, हैकर से मैसेजेस, आप, आपके मैसेजेस सेफ कर रखता है, सिक्योर रखता है। और ये cloud based, Telegram lets you access your messages from multiple devices. तो दोस्तों यहाँ पे हमने देख लिया telegram के कुछ इंट्रोडक्शन थे। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा स्टार्ट मैसेजिंग, तो दोस्तों यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे telegram बता रहा है कुछ कि please allow Telegram to receive calls so that we can automatically confirm your phone number. तो हम इसे ओके कर लेंगे और अलाउ करते जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जिस तरह से हमने whatsapp में देखा है, हमारा मोबाइल नंबर लेता है वेरिफिकेशन के लिए, और इससे पहले signal में भी मैंने दिखाया है कि वेरिफिकेशन के लिए मोबाइल नंबर मांगता है, तो उसी तरह से telegram में भी हमें मोबाइल नंबर देना होता है वेरिफिकेशन के लिए। तो हम अपना मोबाइल नंबर डाल लेते हैं, उसके बाद यहाँ से ओके कर लेंगे। Please allow Telegram to read the call log so that we can automatically enter your code for you. तो यहाँ पे हम इसे ओके कर लेते हैं, अलाउ करते जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे जो नंबर हमने दिया उस नंबर पे वेरिफिकेशन कोड आया होगा, तो वो वेरिफिकेशन कोड हम यहाँ पे डाल देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमने वेरिफिकेशन कोड डाल दिया है। अब ये आगे बढ़ता है। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ telegram हमें बता रहा है कि Telegram needs access to your contact so that you can connect with your friends across all your devices. Your contacts will be continuously synced with Telegram's heavily encrypted cloud servers. तो इसे भी हम कंटिन्यू कर देते हैं। उसके बाद अलाउ करते जाएंगे हम। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आ, कि यहाँ पे ऑलमोस्ट जो मेरे कॉन्टैक्ट्स में है, ऑलमोस्ट लोगों ने telegram जो है ज्वाइन कर रखा है, क्योंकि telegram बहुत ही फेमस हो चुका है, ऑलरेडी ये फेमस हो चुका है। इस पे बहुत लोग मूवीज़ एज मूवीज़ देखने के लिए इसे बहुत यूज़ करते हैं लोग, तो इसीलिए बहुत लोग ऑलरेडी इसे ज्वाइन कर रखे हैं। बट इसे एज अ मैसेजिंग ऐप बहुत कम लोग यूज़ करते हैं। तो हो सकता है कि अब लोगों को ज़रूरत पड़े कि whatsapp को छोड़ के telegram को यूज़ करें एज अ मैसेजिंग ऐप। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं telegram में यहाँ पे आपको कुछ मूवीज़ का ये दिख रहा होगा, हिंदी मूवीज़, बॉलीवुड मूवीज़। तो बहुत ही फ्री ऑफ कॉस्ट में telegram में आप मूवीज़ भी देख सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं लेटेस्ट मूवीज़ वगैरह होगा, बट हमारा टॉपिक आज मूवीज़ का नहीं है, हमारा टॉपिक मैसेजिंग ऐप का है। तो हम देखते हैं कि एज अ मैसेजिंग ऐप इसे कैसे यूज़ किया जाए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये थ्री लाइन, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद सबसे पहले हम सेटिंग्स में देख लेते हैं कि सेटिंग्स हम हमें कैसे कैसे करना है। तो यहाँ पे आपको जो प्रोफाइल है सबसे ऊपर, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम देख लेंगे set profile photo, profile photo कैसे सेट करना है। तो यहाँ पे ये परमिशन लेगा तो इसे हम अलाउ कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आपको फ़ोटो ऐड करना होगा यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, वरना आप कैमरा से आप लेकर फ़ोटो डाल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये आपने फ़ोटो का देख लिया। अब ये थ्री डॉट्स जो आप देख रहे हैं यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे एडिट नेम, तो आपको अगर नेम चेंज करना होगा तो आप नेम चेंज कर सकते हैं यहाँ से, और कुछ भी आपको जो भी डालना हो आप डालकर यहाँ पे टिक मार्क है इस पर क्लिक कर देंगे, आपका नाम यहाँ चेंज हो जाएगा। और यहाँ से लॉग आउट अगर आपको करना होगा तो लॉग आउट भी यहाँ से होगा। उसके बाद आप यहाँ पे अपना नंबर चेंज कर सकते हैं, tap to change phone number. उसके बाद यहाँ पे आपको यूज़र नेम देख सकते हैं दोस्तों आप, जैसा कि यहाँ पे आप अपना यूज़र नेम डाल सकते हैं, या फिर मैंडेटरी नहीं है बट आप अपना एक यूज़र नेम बना सकते हैं। तो जैसे कि कुछ भी आप बना सकते हैं, तो मैं डाल लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो यूज़र नेम मैंने डाला है ये बता रहा है कि अवेलेबल है, मतलब इसको किसी ने यूज़ नहीं किया है। तो यूज़र नेम यूज़र नेम से आपको डालने से क्या होगा कि आपको का एक यूज़र आपको एक डोमेन नेम के साथ आपको मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं this link opens a chat with you, इस तरह से आपको आ जाएगा। तो यहाँ से हम टिक मार्क पे क्लिक कर देंगे, हमारा यूज़र नेम बन चुका है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तों बायो, हम अपने बायो में कुछ लिख सकते हैं, सेवेंटी कैरेक्टर्स का हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो आप इसे फिलअप कर सकते हैं, तो फिलअप रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। सो इस तरह से आप इसके आगे भी लिख सकते हैं। टोटल सेवेंटी कैरेक्टर्स हैं, तो इस तरह से आप अपना बायो फिल कर सकते हैं और टिक पे हम क्लिक कर देंगे तो इस तरह से आपका बायो बायो भी फिलअप हो गया। तो अब हम आते हैं सेटिंग्स पे दोस्तों, जो हमारा नोटिफिकेशन और प्राइवेसी और सिक्योरिटी जो भी वगैरह है, तो हम देख लेते हैं नोटिफिकेशन एंड साउंड्स। तो यहाँ से आप देख सकते हैं चैट्स और ग्रुप्स के बारे में, और जो भी है रिंगटोन, जो भी नोटिफिकेशंस के बारे में, साउंड्स, नोटिफिकेशंस यहाँ से आप सेटिंग कर सकते हैं इसका। उसके बाद हम आते हैं प्राइवेसी, जो सबसे मेन है।
जो आज अभी आजकल प्राइवेसी का ही खेल चल रहा है। तो अब हम देखते हैं प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, इस पर क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों ब्लॉक यूज़र्स। तो ब्लॉक यूज़र्स जो है यहाँ पे आ, मैंने तो अभी किसी को ब्लॉक ब्लॉक नहीं किया इसलिए नन दिखा रहा है। तो यहाँ पे आप क्लिक करके देख लेंगे। यहाँ पे आप ब्लॉक यूज़र जो है यहाँ पे, तो इस तरह से आप इस तरह से इंटरफेस कुछ आएगा आपके मोबाइल पे। तो आपको जिसको ब्लॉक करना हो तो यहाँ से आप उसको चूज़ करके ब्लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ से ब्लॉक होगा। यहाँ पे फ़ोन नंबर, तो यहाँ पे ये बता रहा है कि आपका फ़ोन नंबर कौन-कौन देख सकता है। तो आप माई कॉन्टैक्ट पे करेंगे तो आपके जो कॉन्टैक्ट में है वो देख सकते हैं। नो बडी पे करेंगे तो कोई नहीं देख सकता। एवरीबडी पे तो जो कॉन्टैक्ट्स में है वो भी देख सकता है और उसके अलावा भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे लास्ट सीन एंड ऑनलाइन देख रहे हैं दोस्तों आप। तो एवरीबडी आप रखेंगे तो सबको ही देख सकता है। माई कॉन्टैक्ट रखेंगे तो जो सिर्फ आपके कॉन्टैक्ट में है सिर्फ वही देख सकते हैं। और नो बडी में रखेंगे तो कोई नहीं देख सकता, जो आपके कॉन्टैक्ट्स में है वो भी नहीं देख सकता। तो इस तरह से ये व्हाट्सअप से सेम एज it is जैसे व्हाट्सअप में हमें सेटिंग्स में इस तरह से इस तरह से इंटरफेस हमें मिलता है, इस तरह का सेटिंग मिलता है, उसी तरह से same as it is Telegram पे भी है। तो इस तरह से आप सेटिंग कर सकते हैं अपने लास्ट सीन एंड ऑनलाइन का। तो यहाँ से हम क्लिक कर लेंगे। उसके बाद हम प्रोफाइल फ़ोटोज़ देख लेते हैं दोस्तों। तो प्रोफाइल फ़ोटोज़ में से इसी तरह से है, यहाँ पे एवरीबडी और माई कॉन्टैक्ट्स है, तो नो नोबडी का यहाँ पे ऑप्शन नहीं है दोस्तों। तो मतलब प्रोफाइल फ़ोटो आपका देख सकता है, मतलब ए, या तो एवरीबडी सब में करना होगा या फिर माई कॉन्टैक्ट्स में करना होगा। तो यहाँ से ये हो गया। उसके बाद फॉरवर्डेड मैसेज। तो दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज़ देख रहे होंगे, who can add a link to my account when forwarding my messages. तो इसके लिए आप क्या कर लेंगे, या तो एवरीबडी रखेंगे तो कोई भी कर लेगा, माई कॉन्टैक्ट्स में रखेंगे तो उसी तरह से जैसे बाकी का है, बाकी का हमने किया है उसी तरह से माई कॉन्टैक्ट्स जो सिर्फ कॉन्टैक्ट्स में है वो कर सकते हैं ये। तो इस तरह से हम टिक कर लेंगे। उसके बाद कॉल्स देख लेते हैं। कॉल्स में भी उसी तरह से है, एवरीबडी, माई कॉन्टैक्ट्स, नोबडी का ऑप्शन है। तो इस तरह से आप कर लेंगे जैसा आपको चाहिए होगा। और ग्रुप्स, ग्रुप्स देख लेते हैं, who can add me to groups chats, जो, जो भी ग्रुप्स लोग बनाएंगे तो कौन आपको ऐड कर सकते हैं, वो कॉन्टैक्ट के बाहर वाले लोग भी या फिर कॉन्टैक्ट्स वाले लोग। तो इस तरह से हम कॉन्टैक्ट कर लेंगे, अगर हमें सिर्फ कॉन्टैक्ट चाहिए या फिर एवरीबडी कर लेंगे, तो जैसा आपको चाहिए होगा तो वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने देख लिया है कि जो प्राइवेसी में क्या करना था तो हमने देख लिया है। अब हम सिक्योरिटी में आते हैं। तो सिक्योरिटी में पासकोड लॉक है, इस तरह से आप पासकोड डालकर अपना पासकोड जो भी आपको पासवर्ड डालना है इसमें तो वो डाल सकते हैं पिन।
और डालकर यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे। उसके बाद two verification, two step verification है, तो सेट पासवर्ड में है, ये आप सेट पासवर्ड पे क्लिक करके आप पासवर्ड आप डाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से है, और भी बहुत सारे जो आप देख सकते हैं। तो यहाँ से हम चले जाते हैं। तो, तो दोस्तों फिर ये रहा हमारा तरीका telegram चलाने का तरीका, और इसमें क्या-क्या सेटिंग्स है, कैसे फ़ोटोज़ ऐड करते हैं, प्राइवेसी, सिक्योरिटी, जो भी हमने बता दिया दोस्तों। तो इस तरह से आप telegram यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक था कि whatsapp का new privacy and policy जो है वो अगर आपको पसंद है तो ठीक है, आप whatsapp भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको नहीं पसंद है, उससे आपको कुछ प्रॉब्लम है, तो आप इन दो ऐप में से किसी भी एक को यूज़ कर सकते हैं। जो कि signal मैंने बताया है तो वो अभी न्यूली है, वो न्यू है, उसे भी यूज़ कर सकते हैं। आप telegram भी यूज़ कर सकते हैं। telegram में आप एज अ मैसेजिंग ऐप भी इसे यूज़ कर सकते हैं और एज ए एंटरटेनमेंट भी इसे यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये था whatsapp के new updates privacy and policy के बारे में। क्या प्रॉब्लम है, इसे यूज़ करना चाहिए नहीं करना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग जान चुके होंगे कि इसे यूज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और whatsapp अगर नहीं यूज़ करना है तो उसके बदले हमें signal और telegram कैसे यूज़ करना है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो, और अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, और कमेंट में आप लिख के मुझे बताएं कि आपको कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करना अच्छा लग रहा है, telegram, signal या फिर आप whatsapp ही यूज़ करना चाह रहे हैं।